Himachal Pradesh में बारिश और बर्फबारी का दौर फिर से शुरू होने के बीच शनिवार के दिन रेड अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग ने रेड अलर्ट जारी करते हुए कहा है कि आगामी 24 घंटे में प्रदेश भर में बारिश की आशंका है। अधिक ऊंचाई वाले इलाकों में बर्फबारी तो मैदानों में तेज गर्जना के साथ छींटे पड़ने की बात मौसम विभाग ने कही है। इस दौरान सड़क, बिजली और पानी जैसी व्यवस्थाएँ चौपट हो सकती हैं। विभाग ने सभी जिला प्रशासन को आगामी 24 घंटे के लिए अलर्ट रहने की सलाह दी है। इसी बीच शुक्रवार को ऑरेंज अलर्ट के बीच पांगी, हंसा और कुकुसमेरी में ताजा हिमपात हुआ है। कुकुसमेरी में पाँच सेंटीमीटर और हंसा और पांगी में एक एक सेंटीमीटर बर्फबारी दर्ज की गई है। इसके अलावा प्रदेश के अन्य हिस्सों में दिन भर रुक रुक कर बारिश होती रही। बारिश के चलते एक बार फिर तापमान में कमी देखने को मिली है। मौसम विभाग ने आगामी बहत्तर घंटे के लिए मौसम का प्रकोप जारी रहने की आशंका जताई है। मौसम विभाग के अनुसार 5 मार्च को ताजा पश्चिमी विक्षोभ के पश्चिमी हिमालय को प्रभावित करने की संभावना है। मौसम विभाग ने आगामी बहत्तर घंटे के दौरान अधिक ऊंचाई वाले इलाकों में बर्फबारी और मैदानी इलाकों में तेज हवाओं के साथ आंधी तूफान आने की संभावना जताई है। मौसम विभाग के अनुसार ऊना, बिलासपुर, हमीरपुर, चंबा, कांगड़ा, कुल्लू, किन्नौर और लाहौल स्पीति में अलग अलग स्थानों पर शनिवार को दिन भर बारिश और बर्फबारी होती रहेगी। इस दौरान बिजली गुल होने और संचार सुविधा में मुश्किल जैसे समस्या पेश आ सकती है। मौसम विभाग ने संबंधित जिला प्रशासन को अलर्ट रहने की सलाह दी है।